भारतीय रेलवे के लिए आज का दिन ऐतिहासिक रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज भारतीय रेलवे के इकतालीस हजार करोड़ रुपए की कई परियोजनाओं का लोकार्पण और शिलान्यास किया। इसी बीच आगरा में बिचपुरी स्टेशन के पास ओवरब्रिज का शिलान्यास सांसद राजकुमार चाहर और महिला कल्याण बाल विकास एवं पुष्टाहार विभाग की कैबिनेट मंत्री बेबी रानी मौर्य ने किया।
ऑनलाइन कॉन्फ्रेंस के जरिए पीएम ने कई परियोजनाओं का उद्घाटन किया। इस दौरान केंद्रीय रेल मंत्री भी मौजूद थे। एक्स पर वीडियो शेयर करते हुए पीएम मोदी ने लिखा कि एक ही बार में 2000 परियोजनाएं शुरू होने के साथ भारत अपने रेलवे बुनियादी ढांचे में एक बड़े बदलाव का गवाह बनने जा रहा है। 27 राज्यों में पाँच सौ तिरपन रेलवे स्टेशन के रीडेवलपमेंट कर रेलवे स्टेशनों का पुनर्विकास शामिल है। इसके अलावा 1500 रोड ओवरब्रिज और अंडरपास के आधारशिला रखने की बात प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने की। इस बीच बिचपुरी के पास सदरबन में सैकड़ों की संख्या में लोग प्रधानमंत्री को सुनने के लिए पहुंचे। प्रधानमंत्री की ऑनलाइन कॉन्फ्रेंस के बाद कैबिनेट मंत्री बेबी रानी मौर्य और सांसद राजकुमार चाहर ने ओवरब्रिज का शिलान्यास किया।
यही कहेंगे कि हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री जी जनहित में, जनता की सेवा में, जनता को कोई समस्याएं ना हो उसके लिए आज लगभग 2000 रेलवे परियोजनाओं का उद्घाटन कर रहे हैं, जिससे आवागमन में सुगमता बनी रहे।
माननीय मंत्री महोदय जी एवं फतेहपुर सीकरी के यशस्वी लोकप्रिय एवं भारतीय जनता किसान मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष श्रीमान राजकुमार चाहर जी तथा हमारे आगरा जिला के जिला अध्यक्ष श्रीमान गिरिराज कुशवाहा जी।
जो आरओबी नहीं थी, रेलवे फाटक बंद रहते थे, अब वो नहीं बंद होंगे, अब आरओबी ऊपर से जाएंगे हम, तो अगर कोई मरीज है वो भी जल्दी पहुंच पाएगा, किसी को कहीं जाना है वो भी जल्दी पहुंच पाएगा, तो एक बड़ा काम हो रहा है।
देश भर में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से जो रेलवे ब्रिज बने हैं उनका आज लोकार्पण किया है।
बाकी सभी से निवेदन करता हूं कि अपने स्थान पर बैठ जाएं।
आज पूरे देश भर में ये बड़े आयोजन हुए हैं।
कार्यक्रम बस कुछ ही क्षण का और रह गया है।
आज यहाँ भी बिचपुरी पर भी ओवरब्रिज का आज लोकार्पण हुआ है और उसमें आज हमारी मंत्री हैं प्रदेश सरकार की बेबी रानी जी भी सम्मिलित हुई, पार्टी के हमारे जिलाध्यक्ष भाई गिरिराज सिंह कुशवाहा जी भी सम्मिलित हुए और क्षेत्र के गणमान्य नागरिक भी आए। तो मैं देश के यशस्वी प्रधानमंत्री आदरणीय श्री नरेंद्र मोदी जी का हृदय से धन्यवाद देता हूं कि उन्होंने संसदीय क्षेत्र फतेहपुर सीकरी में भी अनेक ब्रिज हैं जिनका आज लोकार्पण किया है। इसके लिए माननीय प्रधानमंत्री जी का आभार।
कैबिनेट मंत्री बेबी रानी मौर्य बोली कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी नए साल की नई आधारशिला रख रहे हैं। लोग पहले छोटे सपने देख उसकी कल्पना करते थे, मगर आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लोगों के बड़े सपनों को साकार कर रहे हैं। लोग हैरान भी हैं कि भारत में इतनी तेजी से काम कैसे हो रहा है। लोग घंटों तक जाम में फंस जाते थे। आज आप बिजपुरी गांव के लोगों से जान सकते हैं कि अब लोग कम समय में अपनी यात्रा कर सकते हैं। वहीं सांसद राजकुमार चाहर बोले कि आज शहर में ही नहीं बल्कि गांव में भी तेजी से विकास हो रहा है। बिचपुरी स्टेशन के पास रेलवे ओवरब्रिज बना हुआ है। लोगों को यात्रा करने में कम समय लग रहा है। अमृत भारत योजना के चलते भारत आधुनिक भारत की ओर बढ़ रहा है। seanews के लिए आदर्श शर्मा की रिपोर्ट।
आगरा के सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल seanews के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।